नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जो इतने बड़े पद पर बैठे हुए हैं और उनकी वाणी, उनके बोल कुछ ऐसे हैं जिनको देखकर आप यही कहेंगे कि किसने उन्हें सीएम पद की कुर्सी दे दी। दरअसल नागरिकता संशोधन कानून को लेकर जो लगातार अभी भी विरोध जारी है, जिसको लेकर शाहीन बाग में वहां की महिलाएं अभी भी धरने पर बैठी हैं, उसको लेकर योगी आदित्यनाथ ने एक टिप्पणी की है और ये टिप्पणी बेहद ही बेतुकी और आपको बता दें कि विवादित टिप्पणी है। उन्होंने कहा है कि शाहीन बाग में जो महिलाएं धरने पर बैठी हैं वो एक तरह से ढोंग है, उन्हें ही नहीं पता कि वो किस लिए धरने पर बैठी हैं, उन्हें कानून के बारे में कोई जानकारी नहीं है, उन्हें ये मालूम ही नहीं है कि वो धरने पर क्यों बैठी गई हैं। वो कहते हैं कि उनके मर्दों ने यानी कि पुरुषों ने उन्हें कहा है कि हमारे बस में नहीं है धरने पर बैठना, तो आप जाइए, हमारी जगह वहां जाकर बैठ जाइए। और बच्चों को भी ये सलाह दी गई है कि आप धरने पर बैठिए और हम घर में रजाई ओढ़ कर सोएंगे, ऐसा योगी आदित्यनाथ ने कहा है। उन्होंने कहा है कि आ, अपने भारत के ये पुरुष इतने नामर्द हो गए हैं कि वो अपनी महिलाओं को आगे कर रहे हैं। इस धरने को लेकर उन्होंने कहा कि महिलाएं क्यों आगे आ रही हैं, इसके जिम्मेदार पुरुष हैं और पुरुष चाहते हैं कि वो रजाई ओढ़कर सो जाएं और अपनी महिलाओं को धरने पर बिठाकर सुबह से लेकर शाम तक वहां पर वो भूखी प्यासी बैठी रहें, ऐसा योगी आदित्यनाथ ने कहा है। अब आपको बता दें कि वो सीएम है, उत्तर प्रदेश के हैं और ऐसी वक्तव्य का इस्तेमाल वो करते हैं। ये कहाँ तक ठीक है? एक महिलाओं के ऊपर ऐसे आरोप लगाना कि ना तो उन्हें कानून के बारे में जानकारी है और ना ही उन्हें अपने सम्मान और इज्जत की परवाह है। पुरुष ने जो कह दिया वो करती हुई वो नजर आ रही हैं और खासकर शाहीन बाग में मुस्लिम महिलाएं ज़्यादा हैं तो उन पर टारगेट करते हुए उन्होंने बोला है। अब ऐसे में वो ये आपको बता दें कि महिलाओं ने भी योगी आदित्यनाथ पर प्रहार किया है और उन्होंने कहा है अगर आपको कानून के बारे में जानकारी है, अब आप इतनी बड़ी कुर्सी पर बैठे हुए हैं, मुख्यमंत्री हैं उत्तर प्रदेश के, तो आप हमें ही कानून समझा दीजिए। अगर हम नहीं जानते, अगर आप ही इतना जानते हैं तो एक तरह से महिलाओं ने भी करारा जवाब दिया है। लेकिन योगी आदित्यनाथ की इस टिप्पणी की कड़ी आलोचना हो रही है, तमाम लोग इसका विरोध कर रहे हैं और वो ये कहते हुए भी नजर आ रहे हैं कि पुरुषों ने महिलाओं को इसलिए आगे किया है, वो ये दिखाना चाहते हैं कि हमने जो काम शुरू किया था जब विरोध शुरू ही हुआ था तो हिंसा देखने को मिली थी, तो हमने हिंसा रोकने के उसमें कहा था अगर कोई भी हिंसा फैलाता है तो आप उनकी संपत्ति को जब्त कर ले, क्योंकि वो सार्वजनिक संपत्तियों को नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो ऐसे में उनकी संपत्ति उनके पास नहीं रहनी चाहिए और उनकी संपत्ति को जब्त कर लेना चाहिए, तो ऐसे में हिंसा रुकेगी। तो अब उसी मुद्दे को उठाते हुए योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि महिलाएं इसलिए आगे आ रही हैं कि पुरुष डर चुके हैं कि उनकी संपत्ति जब्त ना कर ली जाए और ऐसे में वो चाहते हैं कि महिलाएं शांतिपूर्ण तरीके से विरोध करें। और उन्होंने कहा है कि ये महिलाएं देशद्रोही हैं क्योंकि भारत में ही वो ऐसे नारे लगा रही हैं जैसे कि कश्मीर में हमने वो नारे देखे गए थे। वो आज़ादी की बात कर रही हैं भारत में रहकर, यानी कि वो आज़ाद नहीं है, ऐसा योगी आदित्यनाथ ने कहा। अब आप ये बताइए कहाँ तक ठीक है हक की लड़ाई लड़ना, जहाँ तमाम लोग सड़क पर आ चुके हैं, पूरा भारत विरोध दर्ज करता हुआ नजर आ रहा है, ऐसे में इतने बड़े पद पर बैठे हुए ऐसे शब्दों का इस्तेमाल वो करते हैं महिलाओं के लिए, तो सरासर गलत है। अब आप हमें ये बताइए कि योगी आदित्यनाथ कहते हैं कि जब से वो पद पर आए हैं तब से हिंसा रुकी है और उत्तर प्रदेश में हमारा कानून व्यवस्था बहुत अच्छा है। आप वही देख लिए, सबसे ज़्यादा दुष्कर्म के मामले वहाँ सबसे ज़्यादा दिखाई देते हैं, दिन दहाड़े वहाँ पर मार दिया जाता है, लूट हो जाती है, महिलाओं को सुरक्षित नहीं रखा जाता उत्तर प्रदेश में। वहाँ पर दिन हो या रात हो महिलाएं निकलने से डरती हैं और ऐसे में उनकी सुरक्षा को लेकर कोई कड़े इंतजाम नहीं किए हैं। अब ऐसे में वो धमकी देते हुए नजर आ रहे हैं कि ये देशद्रोही हैं क्योंकि ये नारे ऐसे लगा रहे हैं, इनके नारे देश को विभाजित करने में लगे हुए हैं। लेकिन ये कितना सच है, कितना झूठ है और ये कितने कानून के बारे में जानते हैं और ये कितना अच्छे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं इस पद पर रहते हुए, ये तो आप सभी जानते हैं। क्या है आपकी राय? कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं और देखते रहें SPN9news।